दोस्तों अगर इस दुन्या के रहस्य को हम जानने के कोशिश करे तो एक जीवन क्या कई जीवन के बाद भी पूरी दुन्या के रहस्य को नहीं जान पाएंगे वही इन रहस्य का एक बड़ा हिस्सा देखे तो कही न कही एमेजन रिवर और उसके जंगलों के आसपास के इलाकों से जुड़ा रहता है आपने अब तक ऐसे कई किस्से सुने होंगे जिसमें लोग एमेजन फोरेस्ट की बात करते है वहां मौझूद मिस्ट्रिय स्ट्रीस की बात करते है खतरनाक जहरीले जीवों की बात करते है लेकिन हम आज एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे जो वहाँ पर मौजूद ही नहीं है आज की वीडियो में हम बात करेंगे ब्रीज की और बताएंगे इतनी advanced technology होने के बावजूद अभी तक Amazon River पर कोई भी ब्रीज क्यों नहीं बना पाया आज की जमाने में हमने इतनी तरक्की कर लिए है कि हम समुंदर में भी ब्रीज बना सकते हैं तो आखिर इस नदी का ऐसा क्या खौफ है कि इस पर अभी तक कोई भी ब्रीज नहीं बना पाया तो दोस्तों मैं हूँ अलफरान और आप देख रहे हमारे चैनल फैक्ट अलफा तो आईए श्रू करते हैं वीडियो दोस्तों Amazon दुनिया का सबसे बड़ा रेनफॉरेस्ट है रेनफॉरेस्ट का मतलब अगर आपको नहीं पता तो चलिए हम आपको बता देते है कि वो जंगल जहां जादा मात्रा में बरसात होती है हर समय हर्याली बनी रहती है और यह रेनफॉरेस्ट इतना बड़ा है कि इसका 70 लेक स्क्वेर किलोमेटर से भी जादा का एरिया ये एक्विपाई करता है और एक हैरान कर देने वाली बात ये है कि ये जंगल लगबग 5.5 करोड साल पुराना है इसे दुनिया के लंग्स भी कहते है क्योंकि दुनिया का 20% अक्षिजन और साफ पानी इनी जंगलों में बहता है और इनी जंगलों में से ही बहती है Amazon नदी Amazon नदी दुनिया की सबसे पहली बड़ी नदी हुई है जिसकी लंबाई 62,000 से लेकर 7,000 किलोमेटर तक है दोस्तों ये बात सच है कि Amazon नदी पर पूल बनाने में कई चुनौतिया है जिसमें सबसे बड़ी चुनौति है मौसम क्योंकि जैसे ही बरसात का मौसम आता है तो नदी का पानी 30 फीट तक बढ़ जाता है और 3 मिल की क्रोसिंग 30 मिल की हो जाती है अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें नया क्या है बरसात के मौसम में तो हर नदी बड़ी हो जाती है लेकिन Amazon नदी पर जब बारिश होती है तो कोई भी अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि कौन सा किनारा बचेगा और कौन सा किनारा डुबेगा तो इसमें सबसे बड़ी दिक्कत तो यह है कि पूल बनाए तो बनाए कहाँ पे तो दोस्तो अब आप समझ गए होंगे कि क्यूँ आज तक Amazon नदी पर पूल नहीं बना यानि कि ब्रिच नहीं बना तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपको वीडियो किसे लिए कमेंट सेक्टर में ज़रू लिखेगा अगर वीडियो पसंद आयो तो एक लाइक करेगा अपने दोस्तों तक शियर करेगा और ऐसे आमीजिंग और इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले